सब्सक्राइब करें घसेरी चैनल और बेल आइकन दबाएं नए वीडियो देखने के लिए साथियो आज हम बात करेंगे उत्रा खंड में खेतों के नामों की मतलब पुंगड़ा पुंगड़ों पुंगड़ पुंगड़ी फांगा फांगी दोकुरू दोकुरू दोकुरी दोकुरो दोकुरे हांग अर्रेजा के नामों की अब जब उत्राखंड में खेतों के इतने अधिक नाम है तो फिर खेतों का अलग अलग नाम करण तो होगा ही तो फिर कितने नाम होंगे यहाँ पर हम आपको 200-300 नाम ही बता पाएंगे दगडियो खेतों के समूह को सार यसारी कहते हैं जनसटेडिसार गिवणिसार गाउं के उपर वाले खेत हो जाते हैं मैल्यसारी या मत्सारी और नीचे वाले खेत तैल्यसारी इसी तरह से घर के पास में जो खेत हैं उन्हें कहा जाता है घरसारी जहां साक सबजी बोई जाती है उनको सगवड या सगवारा और सिचाई वाले खेतों को स्यर, सेरा या स्यारा कहते हैं जिन खेतों में सिचाई नहीं होती है वे उखड कहलाते हैं जबकि गदना या गार की मिटी से बनने वाले खेत को बगड, रगड और रोड कहते हैं अगर भूमी समतल है और वहां खेत हैं तो उन्हें सौड या सेंड कहा जाता है कुछ खेतों को देवताओं को भी समर्पित किया जाता है वे खेत द्यू को कहलाते हैं रास्ते वाला खेत बाटा फांग, बार्ट राई तो पानी के पास वाले खेत को पानी फांग, मंगरा सेरा, अम्या पानी आदि कहा जाता है कुछ खेत ऐसे होते हैं जिनमें खेती करना मुश्किल होता है या उनमें खेती की ही नहीं जा सकती है ऐसे खेतों को दंगार, दंग्यान, डांग, ढूंग्यान या जाबड कहते हैं इसी तरह से गाउं से दूर की उबर्ड खाबड जमीन बन जाती है काटल तो खड़े पहाड पर चौरस भूमी को ढौंड्यालू कहा जाता है पहाडी छेत्रों में कुछ खेतों में बहुत नमी रहती है मतलब वहाँ दूब बहुत कम आती है तो ऐसे खेतों का नाम पर जाता है सिलो, सिमार या स्चमार कुछ ऐसे भी खेत होते हैं जिनमें 3-4 वर्षों में एक बार खेती होती है उन्हें भदवार कहते हैं आप सोच रहे होंगे कि मैं खेतों के नाम बताने वाला था विशेश नामों की तो हम आगे चर्चा करेंगे खेतों के नामों से हमारी लोक भाशाओं की शब्द शामर्थ का भी पता चलता है जैसे हम सटी के खेत को सत्याडा तो गेहूं के खेत को गिवाडा कहते हैं आपने स्री नरेंद्र सिंग नेगी जी का एक गीत सुना होगा दरोल्या छोन भंगल्या भंगलोडा ध्वलियू छोन देखा आपने इसमें भंगलोडा आया है मतलब भांग का खेत इसी तरह से जिस खेत में जो सबजी या अनाज बोया गया हो उसका उस हिसाब से नाम करण कर दिया जाता है लेकिन ये नाम पर्मनेंट नहीं होते मतलब ये नाम अस्थाई होते हैं जैसे आलू का खेत अलवार, मिर्च का खेत मर्चवड या मर्चवडा, मक्य का खेत मुंग्रियाडा, तिल का खेत तिल्वडा, कोदा का खेत क्वदार, प्याज का खेत प्याजवड, भट का खेत भटवड, जो का खेत जवड, गहत का खेत गतवड, जंगोर का खेत पड़, तमबाकू का खेत तमख्वान, गन्य का खेत लिख्वाडा, सरसों यानि लईया का खेत लयड या लयाडा, सरसों को घर्या भी कहते हैं, इसलिए उसके खेत को घर्याड भी कहा जाता है, इसी तरह, जहां रोपणी के लिए पहुत तयार की जाती है, उसे बिजवाडा कहते हैं, जिस पर बाड की गई हो, वह खेत बन जाता है, बाड़ी या बाडू, आपने देखा होगा, कि कहीं पर ये नाम इस्थाई, यानि पर्मनेंट भी बन जाते हैं, तयले सारी मैले सारी सटेडी सारी ग्युमणी सारी, इन खेतों के भी छोटे छोटे समुहों के अलग अलग नाम होते हैं, कई नाम तो खेतों की इस्तिति को देखकर रखे जाते हैं, जैसे खरक, यानि जहां अस्ताई गोशाला या गोट लगाई जाती थी, उस जगा का नामी पड़ गया खरका, जहां खेत चोड़े हों, तो उस अस्तान को ख्यात बोला जाता है, यदि आप सभी गाउं के खेतों के नाम पर गोर करोगे, तो कई नाम अधिकतर गाउं में मिल जाएंगे, जैसे बगड, डांग, ख्यात, बाड़ी, बठखड़ी, लंबाड़ी या लंडांग, मतलब लंबा खेत, जेठुन, बाड़ि, डंगू, पेड़ों के नाम पर भी आपको खेतों के नाम मिल जाएंगे, आप सुनना चाहेंगे, ऐसे खेतों के नाम, तो चलिए, सुना देता हूं, सेमल, ग्वीरल खोब, सीमल कुडांग, कफुल, काफुल, आम तौला, खडीक तौला, गैंठिम, सानड, पैया फांग, काफले बाड़ी, गीठी डांग, हि उत्रा खंड की परंपराओं और संस्कृति से जुड़ी स्रीमती, रेखा देव शाली ने सही कहा, कि खेत कहीं के भी हो, उनमें अपना पन लगता है, अब जैसे मैंने पहले आपसे वादा किया था, कि मैं यहाँ पर आपको गड़वाल और कुमाओं में, विविन गाओं में, खेतों के कुछ नाम बताऊंगा, इन नामों को गौर से सुनिये, हो सकता है, आपके कुछ खेतों के नाम, इनमें आपको सुनने को मिल जाएं, अपने खेतों के नाम नीचे कमेंट में भी दे सकते हैं, तो अब सुनता चाओं कुछ पुंगड़ों का नाम, चुया, पुकली, नंदा खाल, नंदा ख्यात, धोरे धार, पाणी खोली, डंगु, बाडी, खंकरा, खांडी, परक्वली, बटबडी, थमतली, मलक्यत, विरकिंडी, गुन्ना, घरबु डंगु, बल्ली, धोरी, कटुला भ्याल, खांडा, भैंसवडी, भंगरो, चौरडी, खुना, तिमल भ्यल, पाणी खांडी, मंजर्यन, नंगु, गडवरी, बैंसवड, दबलन, कुडादी, चवादी, छीदी, दोल्या डांग, सील पाक, ग्वीरल खोब, पाटा, भंगसडी, कुटली, कुटली डांग, करिंडा, सौकुबिंड, चुपडा, ख्वाब, खगली, मसारी, बेला, बोडी, धारी, परखोली, मतखोली, धोरा, धोया, किमुस्याल, घटवार, दरियारो, जीठुन, जठंडू या जीठुन, उस खेत को कहा जाता है, जो कि परिवार के बड़े भाई को मिलता है, ऐसे ही अन्य खेतों के नाम है, कुमोगाव, धाया, थुलहांग, आच्री, गेरा, सिमकन्या, मैकुड, धारुपार, मेल घुगुई, तिल घुगुई, ज्योतीर, मागेथु, मैकुड, सिरकार, लालपैन, उगोया, नायु, कोटाया, विंको गदरा, कोटडी रतयु, सेतोई, बिर्नट नोय, गोठु, मात, आप्रमून, छिप्ठोय, सिलोधार, गवानासेन, चाफुली, कुड, अगाडिकु डोखुरु, कुड, पिचाडिकु डोखुरु, बीटकु डोखुरु, धार्सेकु डोखुरु, बड्डुकु डोखुरु, पन्यार खाल कु डोखुरु, अखोडी खाल कु डोखुरु, सिरोलुकु डोखुरु, धंगार सेकु डोखुरु, क्यारिसारी कु डोखुरु, रमेल खाल कु डोखुरु, ठुल पाटव, मलब बड़ा खेत, बाठ तिराई, मलब रास्ते के नीचे का खेत, चोखिया, ड मोठो, गद्यार, करई, मलब जुकाव वाला खेत, खान की, मतलब माल गुजार का खेत, ददक पाटव, मतक सिमार, कन होआ, दोहरी, सिमुवक, डाव मूड, कुलाडी खेत, तिलकम, इजर बदान, कलताव, सस्कील, थुलहाग, नोवहांग, नोले के पास वाला खेत, कुमना, भियोव कनाव, बुड़ी हांग, खितोई, बगड, ताल बगड, थै, हसिगाड, जनोट, कुलपन, बिलुड, उचोर, डाधर, बोट, धड़ी, थुलघर, गढ़ाई, आईगड, बुढाई, शालीमु, आमतोला, खडीक तोला, गेठ्युम, सानड, खडीक, लंबाडी, त्वराडा, गद्रमो, बांजाधार, मेल्यधार, स्यमलोख्योत, धाप, पल्यगद्राकतर, क्वेराल, बौठा, सिवपाटी, मतलब जहां दाल होती है, तुओई, जहां कोदा बोया जाता है, डुंगा स्योरा, गैरी, खरकु, कढ़ोन, थरपुधार, गजार, जड़िया पाणी, पनखेत, गोट गैरी, ताल टुक, कोराई, बुराई, परिहारी, बिलहारी, खिला, मत्यारी, कांडा सेर, बगुनधार, धोन, पयानो, रगडाम, कुट्टू सेर, मर्तुंग, डांग, बांजा, रीखून, तोहयूं, मयोटी, नौरी, गडमो, फेर, चिरोई, मावसारी, सोनडी, अमखोई, गिलास, नकोटी हमेटन, रोप तहाई, भैसी इजर, बीचा खेत, स्यार में, पाणी धारन, तिलाई धार, पारी बाडन, सैंड चार, द्यूल खंडू, बाडियूं, डबुरू, भदगा छाला, सिलोली, खील, चोपडा, रच खेत, पुसडा खेत, खारे खोली, गट्ट पाता, फल्द पा लाठो की, घीडी, स्यामका डांड, नवल खाणी, पोखरी चाल, चोपाड, चुराडी, पाणी डांग, घरो डांग, उर्ख्यले खोली, रीठवाडी, क्वठ्यों, ग्वेला डांग, सील चू भ्यल, क्वेट गदीर, मेल खुंडेई, सालर, गिवे, खील, पंत पैथर, तूनुखील, पित्रेगेर, चाबटा, संचार, रणयट, आचरी घेरा, खंदु, सांगडु, बुढाई, गैवाड, डोहरी, लालपेरी, पस्तूली, अक्सूड, खांडी, करचूली, घटकोली, सिम्मु, मंजाड, सीलों, चांगरों, डांगु, कुंडील, घस् गन्स्याडो, धापा, असने सारी, जूजेली, बगवन, पाली, पेलवाडा, पंजरा, खोवड, जाक, स्यारी, स्योरा, सिमला, गुडख्यट, खडगट, गट, बॉंडार, बगड, सिमसारी, डोबे सारी, मातिखाल, लैनी, बरसूट, ओनो सैरा खेत अनेक, तो नाम भी अनेक, खेतों के नामों की यह रोचक दुनिया, शोद का विशय भी हो सकती है भाई, चन्दन रावत ने सही लिखा है, खेतों के यह नाम, पुराने समय के गूगल मैप हुआ करते थे, जिनका इस वर्चुल दुनिया में भी महत्व है आप सभी से अनुरोध है, इनका महत्व बना कर रखें समन्या, नमस्ते, पहला आग। समन्या रावत. झाल झाल, बस्ते अनुरोध है, इनका महत्व पर्चुल द। झाल झाल